आज भारत और न्यूजीलैंड के बीच एक महामुकाबला खेला जाना है। दोनों ही टीमें अभी तक अपने विजय रथ पर मज़बूत होकर आगे बढ़ रही हैं, लेकिन आज किसी एक की हार होने वाली है। आपको बता दें कि भारत और न्यूजीलैंड दोनों ने अब तक चार चार जीत हासिल की है। किसका विजयी रथ आगे बढ़ने वाला है, ये देखने लायक होगा। लेकिन इस बीच भारत के लिए जरा सी मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। भारत के कुछ प्लेयर्स चोटिल हो गए हैं। पहले हार्दिक पांड्या, फिर ईशान किशन और अब सूर्य कुमार। देखना यह है कि भारत की प्लेइंग 11 मैदान में कैसे उतर पाएगी। क्या है पूरी कहानी, चलिए जानते हैं।
भारतीय टीम आज 22 अक्टूबर को वनडे वर्ल्ड कप 2023 में अपना पांचवां मैच खेलने के लिए उतरेगी। ये मैच न्यूजीलैंड के खिलाफ धर्मशाला के Himachal Pradesh cricket stadium association stadium में खेला जाएगा। मुकाबला दोपहर दो बजे से शुरू होगा। आपको बता दें कि इस वर्ल्ड कप में अब तक भारत और न्यूजीलैंड दोनों ही टीमें अपना कोई भी मैच नहीं हारी हैं। दोनों विजय रथ पर सवार है। ऐसे में देखना यह होगा कि आज किसका विजय रथ रुकता है। जो भी टीम ये मुकाबला जीतेगी, वो 10 पॉइंट्स के साथ टेबल में टॉप पर पहुंचेगी और सेमीफाइनल के बेहद करीब पहुँच जाएगी। मगर इस मुकाबले से पहले भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के लिए काफ़ी मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। पिछले यानी बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबले में स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या चोटिल हो गए थे और अब वो ये मैच नहीं खेलेंगे। पांड्या की जगह प्लेइंग इलेवन में स्टार बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव या, या ईशान किशन में से किसी एक को मौका मिल सकता है। इस बीच खबर आई है कि प्रैक्टिस के दौरान स्टार बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव भी चोटिल हो गए हैं, जबकि ईशान को मधुमक्खी ने डंक मार दिया है। इन दोनों खबरों ने भारतीय टीम को दोहरा झटका दिया है। यदि सूर्या और ईशान भी आज इस मैच के लिए फिट नहीं होते हैं तो रोहित का सर दर्द बढ़ जाएगा, क्योंकि पंद्रह सदस्यीय टीम में फिर कोई बल्लेबाज ही नहीं बचेगा जो पांड्या की जगह टीम में शामिल हो। मगर खबर आ रही है कि सूर्या या ईशान में से जो भी बेहतर तरीके से फिट होगा, उसे इस मैच में जगह मिल सकती है। यदि दोनों ही नहीं खेल पाते हैं तो फिर स्पिन ऑलराउंडर रविचंद्रन अश्विन को शामिल किया जाएगा। ऐसे में रोहित के लिए परफेक्ट प्लेइंग इलेवन तलाशना बेहद मुश्किल होगा। दूसरी ओर न्यूजीलैंड टीम के लिए भी झटके वाली बात है कि उनके रेगुलर कप्तान अभी तक फिट नहीं हुए हैं। वो भी भारत के खिलाफ मैच नहीं खेलेंगे। ये बात टॉम लेथम ने बताई है, जो विलियम्स की गैर मौजूदगी में टीम की कमान संभाल रही हैं। मैच से एक दिन पहले लेथम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि केन अभी भी अंगूठे की चोट से जूझ रहे हैं। उन्हें पूरी तरह से फिट होने में अभी और भी समय लगेगा। उम्मीद है कि वो टूर्नामेंट के आखिरी फ़ेज़ तक फिट होकर टीम में लौटेंगे। जहाँ तक टीम सऊदी की बात है तो वो भारत के खिलाफ मैच में सिलेक्शन के लिए पूरी उपलब्ध रहेंगे। Nation speaks bureau report.
आज भारत और न्यूजीलैंड के बीच एक महामुकाबला खेला जाना है। दोनों ही टीमें अभी तक अपने विजय रथ पर मज़बूत होकर आगे बढ़ रही हैं, लेकिन आज किसी एक की हार होने वाली है। आपको बता दें कि भारत और न्यूजीलैंड दोनों ने अब तक चार चार जीत हासिल की है। किसका विजयी रथ आगे बढ़ने वाला है, ये देखने लायक होगा। लेकिन इस बीच भारत के लिए जरा सी मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। भारत के कुछ प्लेयर्स चोटिल हो गए हैं। पहले हार्दिक पांड्या, फिर ईशान किशन और अब सूर्य कुमार। देखना यह है कि भारत की प्लेइंग 11 मैदान में कैसे उतर पाएगी।
क्या है पूरी कहानी, चलिए जानते हैं।
भारतीय टीम आज 22 अक्टूबर को वनडे वर्ल्ड कप 2023 में अपना पांचवां मैच खेलने के लिए उतरेगी। ये मैच न्यूजीलैंड के खिलाफ धर्मशाला के Himachal Pradesh cricket stadium association stadium में खेला जाएगा। मुकाबला दोपहर दो बजे से शुरू होगा। आपको बता दें कि इस वर्ल्ड कप में अब तक भारत और न्यूजीलैंड दोनों ही टीमें अपना कोई भी मैच नहीं हारी हैं। दोनों विजय रथ पर सवार है। ऐसे में देखना यह होगा कि आज किसका विजय रथ रुकता है। जो भी टीम ये मुकाबला जीतेगी, वो 10 पॉइंट्स के साथ टेबल में टॉप पर पहुंचेगी और सेमीफाइनल के बेहद करीब पहुँच जाएगी। मगर इस मुकाबले से पहले भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के लिए काफ़ी मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। पिछले यानी बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबले में स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या चोटिल हो गए थे और अब वो ये मैच नहीं खेलेंगे। पांड्या की जगह प्लेइंग इलेवन में स्टार बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव या, या ईशान किशन में से किसी एक को मौका मिल सकता है। इस बीच खबर आई है कि प्रैक्टिस के दौरान स्टार बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव भी चोटिल हो गए हैं, जबकि ईशान को मधुमक्खी ने डंक मार दिया है। इन दोनों खबरों ने भारतीय टीम को दोहरा झटका दिया है। यदि सूर्या और ईशान भी आज इस मैच के लिए फिट नहीं होते हैं तो रोहित का सर दर्द बढ़ जाएगा, क्योंकि पंद्रह सदस्यीय टीम में फिर कोई बल्लेबाज ही नहीं बचेगा जो पांड्या की जगह टीम में शामिल हो। मगर खबर आ रही है कि सूर्या या ईशान में से जो भी बेहतर तरीके से फिट होगा, उसे इस मैच में जगह मिल सकती है। यदि दोनों ही नहीं खेल पाते हैं तो फिर स्पिन ऑलराउंडर रविचंद्रन अश्विन को शामिल किया जाएगा। ऐसे में रोहित के लिए परफेक्ट प्लेइंग इलेवन तलाशना बेहद मुश्किल होगा। दूसरी ओर न्यूजीलैंड टीम के लिए भी झटके वाली बात है कि उनके रेगुलर कप्तान अभी तक फिट नहीं हुए हैं। वो भी भारत के खिलाफ मैच नहीं खेलेंगे। ये बात टॉम लेथम ने बताई है, जो विलियम्स की गैर मौजूदगी में टीम की कमान संभाल रही हैं। मैच से एक दिन पहले लेथम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि केन अभी भी अंगूठे की चोट से जूझ रहे हैं। उन्हें पूरी तरह से फिट होने में अभी और भी समय लगेगा। उम्मीद है कि वो टूर्नामेंट के आखिरी फ़ेज़ तक फिट होकर टीम में लौटेंगे। जहाँ तक टीम सऊदी की बात है तो वो भारत के खिलाफ मैच में सिलेक्शन के लिए पूरी उपलब्ध रहेंगे। Nation speaks bureau report.